नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके channel Exam Study पर स्वागत किया जाता है। मैं मोहित कुमार। आज का हमारा topic है आदिकाल, जिसका हम प्रथम भाग शुरू करेंगे। आदिकाल शुरू करें हम उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। आदिकाल का समय जो है वो एक हज़ार ईस्वी से तेरह सौ पचहत्तर ईस्वी माना गया है। इस समय साहित्य की दृष्टि से, राजनीतिक दृष्टि से तथा धार्मिक दृष्टि से बहुत सी त्रुटियां थीं। विद्वानों के विचारों में मतभेद थे। कई विद्वान आदिकाल में उत्तर अपभ्रंश की भी साहित्य मानते थे कि उनका मानना था कि आदिकाल में सिर्फ हिंदी नहीं, उत्तर अपभ्रंश भी साथ में चल रहा था। आदिकाल के काल समय में बहुत से विद्वानों ने अपने विचार रखे हैं और विद्वानों में मतभेद भी पाए जाते हैं, तो वो थोड़ा सा जान लेते हैं। जॉर्ज ग्रियर्सन ने आदिकाल का समय माना है छः सौ तरतालीस ईस्वी से चौदह सौ ईस्वी। मिश्र बंधुओं ने वही समय माना है छः सौ तरतालीस ईस्वी से तेरह सौ उनानवे ईस्वी। राहुल सांकृत्यायन ने माना है सात सौ साठ ईस्वी से शुरू कर कर तेरह सौ ईस्वी। आचार्य रामचंद्र जी शुक्ल ने माना है नौ सौ तिरानवे ईस्वी से तेरह सौ अठारह ईस्वी। डॉक्टर रामशंकर शुक्ल ने माना है एक हज़ार ईस्वी से तेरह सौ तरतालीस ईस्वी। ये तो अलग-अलग विद्वानों ने अपने मतों के हिसाब से काल समय माना है। सभी विद्वानों ने जो माना है वो एक हज़ार ईस्वी से लेकर तेरह सौ पचहत्तर ईस्वी ही माना है। काल समय के बाद जो हमारे पास आता है वो है नामकरण। नामकरण में भी विद्वानों में मतभेद पाया जाता है आदिकाल को लेकर। विभिन्न विद्वानों ने आदिकाल का नाम अलग रखा है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो माना है आदिकाल का नाम, उन्होंने वीर गाथा काल कहा था। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने संधि काल तथा चारण काल के नाम से पुकारा। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने विजप्पन काल के नाम से पुकारा। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल कहा। राहुल सांकृत्यायन ने सिद्ध सामंत काल कहा। मिश्र बंधुओं ने आरंभिक काल कहकर इसे पुकारा है। उसके बाद डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने प्रारंभिक काल कहा था। धीरेन्द्र वर्मा ने अपभ्रंश काल कहा है। डॉक्टर चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने अपभ्रंश काल कहा है। जॉर्ज ग्रियर्सन ने चारण काल कहा है। बच्चन सिंह ने अपभ्रंश काल, जातीय साहित्य का उदय, तो ये भी थोड़ा याद रखिएगा कि इन्होंने बच्चन सिंह ने जातीय साहित्य का उदय कहा था। वासुदेव सिंह ने उदय काल कहा। शंभुनाथ ने प्राचीन काल कहा। मोहन अवस्थी ने आधार काल कहा और डॉक्टर नागेंद्र ने आदिकाल कहा।
ये कुछ महत्वपूर्ण विद्वान थे जिन्होंने आदिकाल का नामकरण अलग किया था। आपको सभी नाम याद करने होंगे क्योंकि एग्जामिनर आपके से कोई भी नाम पूछ सकता है कि आपको बताना होगा कि राहुल सांकृत्यायन ने कौन सा नाम दिया है या मोहन अवस्थी ने कौन सा नाम दिया है, तो आपको सभी के सभी नाम याद करने होंगे। एक आदिकाल ही एक ऐसा काल है जिसके बारे में विद्वानों के विचार में बहुत ज़्यादा मतभेद पाए जाते हैं। उसके बाद जो मतभेद पैदा होता है आदिकाल को लेकर, वो प्रथम कवि के संबंधी पैदा होता है। विद्वानों के कालक्रम के साथ साथ नामकरण में मतभेद पाए गए थे, परंतु जो हिंदी का पहला कवि माना गया है उसके विचार में भी मतभेद है। सबसे पहले देख लेते हैं शिव सिंह सेगर द्वारा। शिव सिंह सेगर ने जो माना है वो पुष्प को पहला कवि माना है हिंदी का, पुष्प को, जिसको हम पुंड भी कहते हैं, एक नाम और है पुंड। उन्होंने यह कवि का नाम माना तो है हिंदी का पहला कवि, परंतु जो पुष्प की रचना है वो एक भी सामने नहीं आई है, कोई भी रचना सामने नहीं आई है, जिसके कारण विद्वान पुष्प को हिंदी का पहला कवि नहीं मानते। क्योंकि अगर कोई रचना ही नहीं है तो किस आधार पर आप जांचेंगे कि वो हिंदी का कवि था या नहीं था। उसके बाद जो राहुल सांकृत्यायन है उन्होंने सरहप्पा या सरहपाद को माना है, जिसे हम सरहप्पा भी कह देते हैं। ये सिद्ध कवि थे। ये कौन से कवि थे? सिद्ध कवि थे। राहुल सांकृत्यायन ने सरहप्पा को पहला कवि माना। डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने शालिभद्र सूरी को माना, परंतु इनकी रचनाओं में भी मतभेद होने के कारण इनको पहला कवि नहीं माना गया। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने किसे माना? स्वयंभू को। स्वयंभू को उन्होंने माना था पहला कवि, जिसका उन्होंने कालक्रम बताया है छः सौ तिरानवे ईस्वी। उसके बाद आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने माना है अब्दुल रहमान को, जो तेरहवीं शताब्दी से था, उसको पहला कवि माना है। उसके बाद डॉक्टर बच्चन सिंह ने विद्यापति को माना था। विद्यापति पंद्रहवीं शताब्दी के कवि थे। उसके बाद डॉक्टर चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने राजा मंजू को माना है, जो सौ नौ सौ तिरानवे ईस्वी के थे। उसके बाद आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने माना है राजा मंजू तथा भोज, जो नौ सौ तिरानवे ईस्वी में था। इन सभी विचारों को सामने रखकर सभी विद्वानों ने जो मत मिलाए हैं, उसके बाद राहुल सांकृत्यायन द्वारा जो बताया गया था कि सरहप्पा पहला कवि है, उस पर सहमति जताई है।
अगर कोई पूछता है आपसे, एग्जामिनर पूछ रहा है कि हिंदी का पहला कवि कौन है, तो वो सरहप्पा ही आएगा। अगर एग्जामिनर यह पूछ रहा है कि राम कुमार वर्मा द्वारा या स्वयंभू को पहला कवि किसने बताया है, तो आपको बताना होगा डॉक्टर राम कुमार वर्मा, या राम कुमार वर्मा ने किसे पहला कवि बताया है, तो स्वयंभू। तो इस हिसाब से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इसलिए आपको याद रखना होगा कि कौन से विद्वान ने कौन से कवि को पहला कवि बताया था। तो थोड़ा सा ध्यान में रख लीजिएगा। शिव सिंह सेंगर ने पुष्प को बताया था, राहुल सांकृत्यायन ने सरहप्पा, डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने शालिभद्र सूरी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने अब्दुल रहमान, डॉक्टर बच्चन सिंह ने विद्यापति, डॉक्टर चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने राजा मंजू, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने राजा मंजू तथा भोज को पहला कवि माना है। परंतु सभी विद्वानों ने जो सहमति बताई थी वो सरहप्पा को ही बताई थी, इसलिए सरहप्पा ही पहला हिंदी का कवि माना जाता है। अगर प्रथम रचना की बात करें तो सावकाचार को सभी विद्वानों ने पहला रचना माना है। हिंदी का पहली रचना कौन सी मानी है? सावकाचार। लिखा किसने है? देवसेन ने लिखा है। नौ सौ तिरानवे ईस्वी में रचा गया। देवसेन कौन थे? वो जैन साहित्य के कवि थे। अगर सावकाचार साहित्य रचना में बात करें तो ढाई सौ पद थे, इसमें ढाई सौ दोहे थे। यह रचना किस पर आधारित थी? सावक धर्म के सिद्धांत पर आधारित थी तथा गृहस्थ धर्म के केंद्र बिंदु था। तो ये जो पहला कवि है, आ, मतलब पहला रचना जो है सावकाचार, उसको ध्यान में रख लीजिएगा। सावकाचार पहला हिंदी का ग्रंथ है जिसे देवसेन ने लिखा गया है और नौ सौ तिरानवे ईस्वी में रचित हुआ। जैन साहित्य के कवि हैं देवसेन, ढाई सौ पद हैं, सावक धर्म के आधारित लिखा गया है। तो ये सब आपको इस रचना के बारे में पता होना चाहिए। कई बार एग्जामिनर यह चीज़ भी पूछ लेता है। इसके बारे में कोई विद्वानों में मतभेद नहीं पाया जाता। हालांकि राहुल सांकृत्यायन ने माना था कि जो उनके कवि हैं सरहप्पा, उनको ही, उनकी रचना को ही पहली रचना मानी जानी चाहिए, परंतु ठोस सबूत ना होने के कारण सावकाचार को ही पहला रचना माना जाता है। आदिकाल की शैली की बात करें तो शैली में दो शैलियाँ प्रमुख थीं, डिंगल शैली और पिंगल शैली। डिंगल शैली में जो बात करें तो अपभ्रंश के साथ राजस्थानी भाषा का प्रयोग किया जाता था, उसे डिंगल शैली कहा जाता था। इसमें कर्कश शब्दावली का अधिक प्रयोग होता था। डिंगल शैली कैसे बनती थी? अपभ्रंश भाषा के साथ राजस्थानी भाषा का मिलकर जो प्रयोग होता था वो डिंगल शैली थी। इसमें कौन सी शब्दावली का प्रयोग किया जाता था? वो कर्कश शब्दावली का अधिक प्रयोग किया जाता था। अगर पिंगल शैली की बात करें तो अपभ्रंश शैली के साथ ब्रज भाषा का प्रयोग, अपभ्रंश के साथ ब्रज भाषा का प्रयोग किया जाता था, उसको पिंगल शैली किया कहा जाता है। इसमें कोमल शब्दावली का जो प्रयोग अधिक होता था। तो ये दोनों चीज़ें याद रखने वाली हैं।
अगर आदिकाल की परिस्थितियों की बात करें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट topic है, क्योंकि मास्टर कैडर में आदिकाल की परिस्थितियां और प्रवृत्तियां का एक विभिन्न topic बनाया गया है, तो इसको भी हम थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे। सबसे पहली परिस्थिति है वो राजनीतिक परिस्थिति है। अगर राजनीतिक दृष्टि से बात करें तो यह समय युद्ध और अशांति का था। सम्राट हर्षवर्धन की मृत्यु के पश्चात भारत खंड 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 में बट गया। एक तरफ जहां विदेशी आक्रमण आ रहे थे तो राजपूत भी खंडों में विभाजित होकर आपस में ही लड़ रहे थे। दसवीं शताब्दी से लेकर चौदहवीं शताब्दी तक जो राष्ट्रीय की किसी में भावना नहीं पाई जाती थी, राष्ट्रीय जो थी वह संकुचित थी, एक सीमित क्षेत्र तक थी। कवि की जो काम था, जो कवियों का काम था वो राजाओं को खुश करना था, राजाओं के लिए ही साहित्य लिखा जा रहा था। आध्यात्मिक आध्यात्मिकता की बात करें तो वो हठयोग तक ही सीमित रह गया था। तो अगर संपूर्ण तौर पर बात करें तो राजनीतिक दृष्टि से यह काल बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जा सकता। वहीं अगर हम धार्मिक स्थिति की बात करें तो धार्मिक स्थिति भी कुछ अच्छी नहीं थी। हालांकि इसमें जो नए धर्म थे, सिद्ध संप्रदाय, नाथ संप्रदाय, बौद्ध संप्रदाय कह दें, ये ज़्यादा विकसित हो रहे थे, परंतु इसके साथ क्या हो रहा था, वैदिक धर्मों का पतन भी हो रहा था। वैदिक सत जो धर्म थे वो पतन हो रहे थे, उसके स्थान पर नए धर्म जो थे वो विकसित हो रहे थे। इनमें एक जो वर्ग था, निम्न वर्ग, जो सबसे ज़्यादा दुखी था, वो नए धर्म की ओर आकर्षित हो रहा था, मतलब आकर्षित हो रहा था, वो उस धर्म की ओर बढ़ रहा था जो उसको एक नया इज्जत प्रदान कर रहा था, जो उनको पहले वैदिक धर्मों में नहीं मिल रहा था। इसके साथ ही आक्रमण के कारण मुस्लिम धर्म का आगमन हो चुका था। उनकी जो दृष्टि थी वो धार्मिक दृष्टि में आदिकाल का जो वातावरण कह सकते हैं हम दूषित था, क्योंकि इसमें धर्मों का एक भंडार आ गया था कि बहुत से धर्म इसमें देखने को हमें मिल रहे थे। इसके कारण हम इसको कह सकते हैं कि इसका जो वातावरण था बहुत ही ज़्यादा दूषित हो गया था। अगर हम सामाजिक परिस्थिति की बात करें तो ये भी कुछ हालात अच्छे नहीं थे। लोगों में अंधविश्वास आ गया था। सामाजिक परिस्थिति की बात करें तो उस समय आदिकाल के समय लोगों में अंधविश्वास था। लोग कहाँ जा रहे थे? पूजा पाठ में, तंत्र मंत्र में, जप तप में। और इस ये किस किस लिए कर रहे थे? ये महामारी से बचने के लिए, युद्ध से हटाने के लिए ये क्या कर रहे थे? मंत्र तंत्र का प्रयोग कर रहे थे, जिससे वो महामारी और युद्ध से बच सके। परंतु एक अच्छी बात भी थी कि वर्ण व्यवस्था जो थी, जो हम कहते हैं चार भागों में बांटा जाता था समाज को, वो ख़त्म होने लग गई थी। कहीं ना कहीं बाहरी आक्रमण के कारण वो चीज़ यहाँ पर ख़त्म होने लगी थी।
अगर हम साहित्यिक परिस्थिति की बात करें तो साहित्यिक दृष्टि से यह काल खिचड़ी पक गई थी। खिचड़ी कह सकते हैं क्योंकि एक भाषा नहीं थी जिसमें साहित्य रचा जा रहा है। यहाँ पर सांस्कृतिक लिख दिया, वैसे सांस्कृतिक साहित्य, अपभ्रंश भाषा, जैन साहित्य, हिंदी भाषा, संस्कृत भाषा, सभी भाषाओं में रचना की जा रही थी, परंतु उसका विषय क्या था? राजाओं की प्रशंसा करना। उनका एक ही विषय था, राजाओं की प्रशंसा करना, राजाओं के गुणगान गाना और राजाओं से इनाम प्राप्त करना। इसलिए हम कह सकते हैं कि साहित्यिक दृष्टि से यह काल अच्छा नहीं था। उसके बाद सांस्कृतिक परिस्थिति की बात करें तो वही सम्राट हर्षवर्धन की मृत्यु के पश्चात जो संस्कृति थी, जो पहले शिखर पर थी, वो नीचे गिरनी शुरू हो गई। मुस्लिम आक्रमण आक्रमणकारियों ने क्या किया था? भारतीय संस्कृति को क्षति पहुंचाने लगे, अपने धर्म का प्रचार करने लगे, हिंदू धर्म और मुस्लिम धर्म को मिलाने लगे, जिसका असर कहाँ पड़ रहा था? उनके उत्सव पर, उनके मेलों पर, उनके परिधान कपड़े में पहनने में, आहार पर, भोजन क्या खा रहे हैं, मनोरंजन पर आदि पर उनका असर मुस्लिम समुदाय का देखने को मिल रहा था। उसके बाद क्या हुआ? हिंदी संस्कृति जो थी वो मुस्लिम संस्कृति को अपना जो कह सकते हैं हम अपना रूप दे रहा था, तो वहीं मुस्लिम संस्कृति भी थी वो हिंदी को प्रभाव कर रहा था। तो ये कह सकते हैं कि आदान प्रदान शुरू हो गया था मुस्लिम धर्म का भी और हिंदू धर्म का भी। तो अगर आदिकाल की परिस्थिति की बात करें तो हम राजनीतिक, धार्मिक, सांस्कृतिक, साहित्यिक किसी भी दृष्टि से हम कह सकते हैं कि वह अच्छा नहीं था। कहीं ना कहीं यहाँ लोगों का पतन होना भी शुरू हो गया था। यहाँ पर उथल पुथल सी मच गई थी, जो चाहे वो हम विदेशी आक्रमण कारण कह दें, चाहे राजपूतों का आपस में लड़ना कह सकते हैं, या कवियों का अपने राजाओं तक ही सीमित रह जाना ही कह सकते हैं। उसके बाद हमारा जो एक topic बचता है वो प्रमुख प्रवृत्तियां हैं। अगर प्रवृत्तियों की बात करें तो इसको तीन भागों में विभाजित कर कर हम देखना चाहते हैं, आ, मतलब देखना चाहिए हमें। सबसे पहले वीर वीर काल जो था, जो मतलब वीर काव्य जो रचना की गई थी, उनमें क्या थी? संदिग्ध रचनाएं लिखी गई। जो रचनाएं लिखी गई उनको सही है या गलत है उसके बारे में ही पता नहीं है, संदिग्ध हैं, वो सही नहीं मानी जाती। ऐतिहासिकता की कमी, जो इतिहास कह रहा है और जो कवि कह रहे हैं उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अगर जो कवि संख्या जो कालक्रम बता रहा है या इतिहास जो कालक्रम बता रहा है उसमें कोई मेल ही नहीं खा रहा। उनकी रचनाओं में क्या थी? राष्ट्रीयता की कमी थी, कहीं राष्ट्रीयता की भावना देखने को ही नहीं मिल रही थी। वो सिर्फ क्या कर रहे थे? अपने राजा की प्रशंसा कर रहे थे।
कवि कलम के साथ साथ तलवार में भी माहिर थे, ये कह सकते हैं। कवि उसके समय कवियों की जो महानता थी वो ये थी कि वो तलवार में भी माहिर थे। वो अपने राजा के साथ युद्ध में जाते थे, उसके कारण ही युद्धों का संजीव वर्णन हुआ है। पृथ्वीराज चौहान, उनकी रचना है पृथ्वीराज रासो, उसमें जो युद्ध वर्णन किया गया है वो बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे असली में सामने हमारे सामने हो रहा है। तो वो वर्णन किस लिए हुआ? क्योंकि वो जो कवि थे वो युद्ध में जाते थे और वो संजीव वर्णन देखते थे। इसी के साथ उसमें श्रृंगार रस भी प्रयोग किया जाता था, प्रकृति का वर्णन भी देखने को मिलता था। धार्मिकता की बात करें तो इस प्रवृत्ति में जो है जैन साहित्य तथा सिद्ध साहित्य बहुत ही रचा गया और लोगों के तक पहुंचा, क्योंकि इनका जो भाषा प्रयोग किया गया वो जन भाषा प्रयोग किया गया। निम्न वर्ग जो था वो इससे आकर्षित हुआ। जो इन साहित्य में लिखा गया और जो आदर भाव उनको दिया गया उससे वो प्रभावित हुए और इस वह धर्म को अपनाने लगे। तो हम धार्मिकता के तौर पर कह सकते हैं कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत लोगों को राहत मिली थी। उसके बाद मुस्लिम धर्म भी इसमें आगमन हुआ था और मुस्लिम धर्म की रचनाएं भी यहाँ लिखनी शुरू हो गई थी, पर उतनी नहीं हुई थी। इसके कारण हम कह सकते हैं जैन साहित्य और सिद्ध साहित्य ही प्रसिद्ध थे इस समय। अगर श्रृंगारिकता की बात करें तो इसमें सबसे बड़ा नाम आता है विद्यापति का। विद्यापति की पदावली जो है वो देखने को मिलती है। इनके अतिरिक्त और कवियों ने भी श्रृंगार का प्रयोग किया है राजा को प्रसन्न करने के लिए, उनसे भेंट प्राप्त करने के लिए। तो अगर हम कुल मिलाकर बात करें तो कवियों के जो काम था वो राजा को खुश करना था ताकि वो उनसे इनाम प्राप्त कर सके, इसलिए उन्होंने रचनाएं की और उसमें श्रृंगार और अलग संजीव वर्णन जो किए गए हैं, युद्धों का जो वर्णन किया गया है वो सिर्फ अपने राजा की प्रशंसा के लिए ही किया गया है। ये हमारा आज का topic आदिकाल, इसका हमने प्रथम भाग किया है। आगे हम नाथ साहित्य, जैन साहित्य और सिद्ध साहित्य करेंगे जो डिटेल में होगा, इसलिए आज वो topic नहीं उठा रहे। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर पूछिए। हमारे साथ मास्टर कैडर की तैयारी करने के लिए Exam Study channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।